क्या आप तैयार हैं? वेंजन्स आ रहा है जिसका था अब सब को इंतजार जुलाई का सबसे बड़ा इवेंट आज चका है 26 जुलाई को आज ही जॉइन करो आसम रिवार्ड्स जीतने के लिए और सुनो, सब फ्री है ब्लू दिस्ट्रॉयर और को कलेक्ट करें और गोल्ड वाउचर, दिस्ट्रॉयर सर्फ बोर्ड, डाइमन रॉयल वाउचर और तो और मास्टर दिस्ट्रॉयर बंडल जैसे बहतरीन रिवार्ड्स को रिडीम करें इस Blue Destroyer Orb को collect कैसे करना है? बहुत आसान! 17 जुलाई से 28 जुलाई तक एक Blue Destroyer Orb रैंडमली हर मैच के बाद आपको मिल सकता है एक दिन में maximum 10 ही और याद रहे, सिर्फ 26 जुलाई को हर मैच के बाद आप पास सकते हैं 5 Blue Destroyer Orb पाने का मौका वो भी बिना किसी लिमिट के और बिकठा करने के बाद Vengeance Special Interface पे लॉग इन करें और Exchange Hall पर क्लिक करें यहाँ पर आप Blue Destroyer Orb जो आपके पास हैं उन्हें एक्सचेंज कर सकते हैं एक बार में एक या दस ओब्स को यूज बटन पर क्लिक करके एक्सचेंज कर सकते हैं एक से तीन पॉइंट्स के लिए राइट में दी गई Destroyer पावर बार पर पहले माइलस्टोन पर गोल्ड वाउचर रिडीम कर सकते हैं Destroyer सर्फबोर्ड को रिडीम करने के लिए आपको दूसरा माइलस्टोन पूरा करना होगा और आखिर में टॉप लेवल पर पहँचने पे आप रिडीम कर सकते हैं Master Destroyer Diamond Royale वाउचर के साथ वो भी बिल्कुल फ्री और पर्मनेंट और उसके बाद टेंशन नहीं तीनों लेवल्स पार करने के बाद भी आप बहुत सारे रिवार्ड ले सकते हैं और भी Blue Destroyer Orbs को कलेक्ट करके और Exchange Hall से एक्सचेंज करके तो क्या आप तयार हैं? अभी जॉइन करें Vengeance Day 26 July Free Fire पे और पाएं फ्री और पर्मनेंट रिवार्ड्स